मस्जिद अक्सा इंशाअल्लाह ना कभी उसको कुछ हुआ है और ना कुछ होगा, उसकी हिफाजत अल्लाह करे,
अच्छा, ये पंडित जी बोल रहे हैं, मतलब मस्जिद अक्सा की हिफाजत अल्लाह करेगा।
उसकी हिफाजत अल्लाह करेगा। बाकी फ़िलिस्तीनियों और यहाँ के मुसलमानों की तरह वहाँ के मुसलमान टिकटॉक में नाच नहीं रहे हैं, गाना नहीं गा रहे हैं, पठान में पैसे नहीं उड़ा रहे हैं।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
वो सच में अपने ईमान, अपने हक के लिए, अपने अल्लाह और सिर्फ डरते किससे? वो देखते हैं लाशें लेके जाते हैं, अपने बच्चे का नाम नहीं लेते, अपने घर का नाम लेते, बोलते हैं अल्लाह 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 अल्लाह।
जी। हम्म।
मैं इतना भरोसा।
हम्म।
आप उनकी, मैं कह रहा हूँ कुछ भी करो, उनके यकीन को देखो।
क्या लग रहा है कि फ़लस्तीन वाकई आज़ादी की लड़ाई लड़ रहा है?
बिल्कुल
आप उस आज़ादी की लड़ाई के साथ हैं?
बिल्कुल।
तो आप मतलब आतंकवादी का समर्थन करेंगे?
हम, मैंने कहा मैं फ़िलिस्तीन के साथ हूँ और फ़िलिस्तीन कोई आतंकवादी देश नहीं।
हम्म।
मूसा अलैहिस्सलाम भी देखते होंगे, नबी से बात करते होंगे तो कहते होंगे यहूदियों को बताइए हमारी कौम कैसी कर रही है, इनकी बख्शाइश करा दीजिएगा आप।
हम्म।
वो आखिरी नबी मोहम्मद साहब को नहीं मानते हैं,
नहीं मानते। हम्म। आप मानते हैं?
बिल्कुल मानते हैं, कुरान रखी है बिल्कुल मानते हैं, हदीस पढ़ते हैं बिल्कुल मानते हैं। बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना, इतने अंधभक्त है बेगानी के शादी में दीवाने हो रहे हैं।
हम्म।
वो लोग israel जा रहे हैं लड़ने के लिए कि मैं israel जाऊंगा लड़ने के लिए उनकी तरफ से, तो मैं फ़िलिस्तीन की तरफ से लड़ने जाऊंगा, फ़िलिस्तीन की तरफ से लड़ने जाऊंगा।
अच्छा, आप फ़लस्तीन लड़ने जाएंगे? नमस्कार, मैं आपके साथ ज़फ़र सिद्दीकी, आप देख रहे हैं पीआरबी। जिस तरीके से फ़लस्तीन, gaza और israel की तस्वीरें सोशल मीडिया पर देखकर कहीं ना कहीं हर किसी की रूह कांप रही है। आज इस पूरे मुद्दे पर मेरे साथ बातचीत करने के लिए बाल योगी पंडित विजय शर्मा मौजूद हैं। क्या कुछ सोचते हैं, क्योंकि बाल योगी हैं और, अ, ये भगवा वस्त्र पहनते हैं, और क्या सोचते हैं पंडित जी, कैसे देख रहे हैं इन तस्वीरों को?
देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि कुरान में जिस मस्जिद का जिक्र है, मस्जिद अक्सा,
हम्म, जी।
और पहले इस, जब मक्का के बारे में जानकारी नहीं थी लोग इसी की तरफ करके नमाज़ पढ़ते करते थे।
जी, जी, बिल्कुल, जी।
और ये चौ-, चौदह ऐसी वजह हैं जहाँ जि-, जिस कारण से मुसलमान इनको यहाँ पे जाना ज़रूरी है।
हम्म।
यहाँ सभी नबियों के पैर पड़े हैं।
हम्म।
यहाँ ताबूत सकीना का जिक्र है।
हम्म।
ये है ताबूत सकीना, एक प्रकार का बक्सा है जिसमें तौरेत की ओरिजिनल कॉपी रखी है।
हम्म।
ये आदम में आदम अलैहिस्सलाम को मिला था अल्लाह की तरफ से, और ये नस्लें दर नस्लें चलते चलते मूसा अलैहिस्सलाम के बाद, याकूब अलैहिस्सलाम के बाद पहुंचा।
हम्म।
और इसको बन रखने के लिए जो पहला घर बनाया गया था उसे हलकेल सुलेमानी कहा गया।
हम्म। जी।
और ये, ये बात आज israel की फ़िलिस्तीन लेने की नहीं है, बात इसको शहीद करके यहाँ पर हलकेल सुलेमानी बनाने की जीत है उनकी।
हम्म। हम्म। हम्म।
असल में हुआ क्या है कि कहा गया कि लास्ट पैगंबर अल्लाह ने हज़रत मोहम्मद साहब नबी, हमारे मोहम्मद साहब को, उनके महबूब, उनके नबी को लास्ट पैगंबर माना कहा।
जी। जी, जी। जी, जी।
तो जब अल्लाह ने कह दिया कि लास्ट पैगंबर हम हज़रत मोहम्मद साहब है, पूरे उम्मत के लिए, कुरान पूरे उम्मत के लिए है, उसको सबको मानना है, चाहे वो yahudi हों, इजरायली हों, कोई ए, एक बार एक्स वाई जेड कोई भी, जितनी फ़िरके हैं।
जी। हम्म। हम्म।
लेकिन यहूदियों का मानना है
हम्म।
कि ये नबी हमारे कौम से आएंगे।
जी।
वो आखिरी नबी मोहम्मद साहब को नहीं मानते हैं।
नहीं मानते। हम्म। आप मानते हैं?
बिल्कुल मानते हैं, कुरान रखी है बिल्कुल मानते हैं, हदीस पढ़ते हैं बिल्कुल मानते हैं, बता रहे हैं बिल्कुल मानते हैं।
हम्म।
अब सबसे बड़ी बात यह है कि ये मस्जिद अक्सा जो इतनी पाक साफ है, जहाँ पे फिलिस्तान फिलिस्तीनियों का दिल बसता है और पूरे विश्व के मुसलमानों का दिल बसता है, लेकिन 1948 में जब हिटलर ने इनको भगाया
हम्म। जी। जी। हम्म।
तो ये कहाँ है? फिलिस्तीन आए।
हम्म।
फिलिस्तीनियों ने इनको अपनी जगह दी, अपनी ज़मीन दी रहने के लिए।
हम्म।
और ये क्या कर रहे हैं? जब वो ऐसे नमाज पढ़ने के लिए सर झुकाते हैं तो उनको लात मारी जाती है, जब दुआ में सर ऐसे, ऐसे करते हैं तब उनको लात मारी जाती है।
हम्म।
ये क्या हो रहा है और किसके लिए कर रहे हैं ये लोग?
हम्म। हम्म।
सिर्फ इस, सिर्फ इस ताबूत सकीना को पाने के लिए, जो एक लकड़ी, खास लकड़ी का बना था, इस शमशाद की लकड़ी का बना हुआ था।
जी। जी। हम्म। हम्म।
और ये मैंने कहा ना कि ये आब, आदम अलैहिस्सलाम से ना, नाजिल हुआ जिनको, और ये नस्ले दर नस्ले मूसा अलैहिस्सलाम तक गया ये बक्सा।
जी। हम्म।
और ये ताकतवर बस्ता था, इसको इजरायली युद्ध में ले जाया करते थे, खोल के रख दिया करते थे, तो उनके अंदर से डर खत्म हो जाया करता था कि अल्लाह का हाथ उनके। उन्होंने कई जंगें जीती हैं इससे।
हम्म।
इसे मूसा अलैहिस्सलाम का जो है ओरिजिनल ताबूत है, अंगूठी के एक हमारे कई नबी, एक नबी की अंगूठी है, उनका जुतिया है, हासा है, काफ़ी चीज़ें उसमें नबियों की रखी है, इसलिए वो ताकतवर हुआ है, उसमें अल्लाह की रहमत है। अब कहा जाता है कि ये बक्सा उन वहाँ है, कहाँ पे? मस्जिद अक्सा के नीचे, जहाँ पे हज़रत मोहम्मद साहब ने मिराज का सफ़र तय किया था।
मस्जिद अक्सा के नीचे। हम्म। जी।
लेकिन वो बक्सा अल्लाह ने चार फरिश्तों को बुलवा के उठवा लिया है।
हम्म।
कई मौलाना बयान दे रहे हैं कि मस्जिद अक्सा में ये बक्सा है।
हम्म। हम्म।
अब एक मौलाना का बयान मैं देख रहा हूँ चैनलों पर, वो झूठ बोल रहा है।
हम्म।
वो मस्जिद अक्सा को शहीद कराने की साजिश है, कोई बक्सा कहीं नहीं है, वो बक्सा अल्लाह के पास है।
हम्म। हम्म। लेकिन लोग जो हैं वो फ़लस्तीनियों को आतंकवादी कह रहे हैं, आप आतंकवादी के समर्थन में क्यों उतर रहे हैं?
हमारे ज़मीन पे कोई कब्जा करेगा तो हम आतंकवादी कहेंगे अपने आप को, छुड़वाने के लिए जाएंगे।
हम्म। हम्म।
हम आपका माइक छीन लेते हैं ऐसे, हैं, अब आप इसको लेने के लिए जो संघर्ष करोगे उसे आतंकवाद कहेंगे क्या?
हम्म। हम्म। हम्म।
क्या पागलपन की बात करते हो?
लेकिन
और हिंदुस्तान का रिकॉर्ड में उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर अब तक एक भी प्रधानमंत्री ने फिलिस्तीन israel का समर्थन नहीं किया फिलिस्तीन israel मामले में।
हम्म। हम्म। मौजूदा प्रधानमंत्री तो कर रहे हैं ना israel का समर्थन,
मौजूदा प्रधानमंत्री कुछ भी करें उनसे हमसे क्या मतलब है?
तो आप मतलब आतंकवादी का समर्थन करेंगे?
हम, मैंने कहा मैं फ़िलिस्तीन के साथ हूँ और फ़िलिस्तीन कोई आतंकवादी देश नहीं, उसका अस्तित्व में नाम है।
हम्म। लगातार जितने लोग, आप देखिए कमेंट्स में जाकर लोग जय श्री राम लिख रहे हैं लगातार।
आप लोग, आप तो जय श्री राम मेरा नारा है, हम तो बोलेंगे
लो, लोग कह रहे हैं जय श्री राम बोल रहे हैं इस वजह से कि भाई modi जी ने समर्थन करा israel का।
जय श्री राम, हम कल भी बोलते आए जय श्री राम। देखिए फिलिस्तीन और अच्छा ही बताओ, इजरायली और फिलिस्तीन भाई भाई, पूछो कैसे?
हम्म। हम्म। कैसे?
मूसा, मूसा की उम्मत ये है और नबी की उम्मत ये है, ईसाई है ईसा की उम्मत, इस्माइल से मामला चलते चले आया था किससे?
हम्म। हम्म।
तो ये अपने भाइयों में ही। अच्छा बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना, इतने अंधभक्त है बेगानी की शादी में दीवाने हो रहे हैं।
हम्म।
एक हज़ार लोगों को लेकर अजय सिंह जा रहे हैं वहाँ लड़ने।
हम्म। हम्म।
मणिपुर चले जाएं, औकात है तो, है औकात तो चले मणिपुर, हम भी चलते हैं साथ में।
जी। हम्म।
हम खुद इनके चरण धो धो के पियेंगे। जो कूद रहा था वो उनको ले चले।
हम्म।
ये सब दलाली है, और दलाली वाला काम बंद कर दीजिए।
हम्म। हम्म।
ये सब नमूने हैं बेनंबर बेमतलब के। इनको ना अपने धर्म की नॉलेज है, ना इस्लाम की नॉलेज है, ना ये राम को जानते हैं।
हम्म।
आप बताइए, आठ किलोमीटर तक जो बच्ची चली थी उज्जैन महाकाल में, वो बेटी दर्द से चीखती हुई जो बेहोश हो गई थी, कि उसका जो खून धरती में गिरा था बलात्कार के बाद, आप सोचिए, क्या वहां पे कोई हिंदू मुसलमान सिख ईसाई नहीं था?
हम्म। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
क्या कोई इंसानी नहीं था? क्यों गेट बंद कर लिया गया?
हम्म।
क्या इतना कोई इंसान है? और ये इन्हीं जैसे लोगों की मानसिकता है जो समाज में फैलती जा रही है। हम अमन की बात करेंगे, शांति की बात करेंगे, फिलिप और स्वतंत्र फ़लस्तीन की बात करेंगे, जो अटल जी का बयान है, भाजपा के प्रधानमंत्री अटल जी का बयान है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार आ चुकी है।
हम्म। जी। हम्म।
अब आप सब लोगों को लगता होगा कि हम फिर israel का साथ देंगे, लेकिन नहीं, अरबों की कब्जाई जमीन को यहूदियों को खाली करना पड़ेगा, ये अटल जी का बयान है।
हम्म। हम्म।
तो भाजपा किसको मान रही है? हमारे पास कुरान के मुताबिक सबूत है, हमारे पास राजनीतिक सबूत है, हमारे पास विदेश नीति के सबूत है। किस तरह जस्टिफाई आप चाहते हैं हम कर दें?
अब तो लेकिन पंडित जी, आ, israel ने जो है वो पानी बिजली सब कुछ बंद करने की बात कही, बताइए क्या होगा?
आप ही बताइए, यूक्रेन रसिया का युद्ध हुआ, कहीं पानी बिजली बंद किया रसिया ने यूक्रेन का, यूक्रेन रसिया का नहीं किया ना?
जी। हम्म। हम्म। नहीं किया।
ये युद्ध के खिलाफ है ना? तो जालिम कौन है, आतंकवादी कौन है, जलील कौन है?
जी। हम्म। मतलब आतंकवादी है israel, आतंकवादी है।
क्यों भाई? आप आपका मामला Hamas से था ना, आप gaza पट्टी के ऊपर बात कर रहे हो, मासूम बच्चों क्यों मार रहे हो?
हम्म। हम्म। हम्म।
अब फिर जब यहाँ से बम गिरेगा, भाई मानी सी बात है कि जब आप उनके लोगों को मारोगे वो भी मारेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इंसानियत का कत्ल के पहल कौन कर रहा है?
हम्म।
कौन इंसानियत को मार रहा है? जबकि कुरान में लिखा है कि एक इंसान का कत्ल पूरे इंसान का कत्ल होता है।
जी।
कुरान के आठवें पारे, अट्ठाईसवें पारे में लिखा है कि अगर कोई गैर मुस्लिम, गैर गैर हिंदू, गैर मुस्लिम, गैर हिंदू, गैर ईसाई, कोई भी धर्म अगर आपसे अच्छे ताल्लुकात रखता है तो आपको अच्छे ताल्लुकात रखना चाहिए।
हम्म। हम्म। जी जी। हम्म। हम्म।
अच्छे ताल्लुकात रखने वाले को अल्लाह जो है रहमत देता है, उसको ज़कात देनी चाहिए, उसकी मदद करनी चाहिए, उसको गिफ्ट देने चाहिए।
जी। हम्म।
ये कुरान कहता है। अब जो कुरान नहीं मानेगा उसे हम क्या कहेंगे?
हम्म। हम्म।
उसे मुसलमान कहेंगे?
नहीं कहेंगे।
जो गीता नहीं मानेगा उसे हिंदू कहेंगे?
नहीं कहेंगे।
तो इजरायली कौन सी कुरान मान रहे हैं, कौन से अल्लाह को मान रहे हैं?
हम्म।
और अल्लाह को मान रहे हैं तो उनके प्यारे, सबसे प्यारे नबी, सबसे प्यारे महबूब, जिनका नाम लेने में आंखों से आंसू गिर जाते हैं, रो रोआ खड़ा हो जाते हैं और आदमी जो है ऐसे करता है, उन नबी के लिए आप उनके उम्मतियों को लात मारते हो जब भी उनकी बात करते हैं।
जी। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
जबकि आपके भी नबी को उन्हीं के आ, हमारे हज़रत मोहम्मद साहब ने एक लाख चौबीस हज़ार नबियों को बुला के वहाँ नमाज अदा कराई थी।
जी। हम्म।
आप समझ लीजिए तो कैसे ये किसको मान रहे हैं?
तो
तो ये ना yahudi हैं, yahudi कौम आज मूसा अलैहिस्सलाम जो कि अल्लाह से रूबरू, यही एक नबी थे जो अल्लाह से रूबरू हुए थे।
हम्म। जी जी, अल्लाह से रूबरू जी।
बाकी तो पर्दे से ही हमारे नबी ने बात की थी, नमाज कम कराई थी और भी कई काम किए थे।
जी। हम्म हम्म।
लेकिन आज मूसा अलैहिस्सलाम को भी, मूसा अलैहिस्सलाम भी देखते होंगे, नबी से बात करते होंगे तो कहते होंगे यहूदियों को बताइए हमारी कौम कैसी कर रही है, इनकी बख्शाइश करा दीजिएगा आप।
हम्म। तो पंडित जी आखिर कैसे सारा मसला हल होगा? क्योंकि आप देश के प्रधानमंत्री अगर israel के साथ नजर आए, आप भी तो इसी देश के नागरिक हैं, आप भगवा वस्त्र पहनते हैं, अब लोग आपके खिलाफ फिर सब चीजों को लिखेंगे आपके।
मैं नहीं, सब सभी लोग नहीं हैं कांग्रेस वर्किंग कमेटी, और भी कई दल और भी कई लोग कई साथ फ़िलिस्तीन के साथ है।
अच्छा। हम्म। हम्म। हम्म।
हमने भी आज़ादी में चोटें खाई हैं, हमारे लोग भी शहीद हुए हैं, हमें पता है दर्द।
हम्म।
मस्जिद अक्सा इंशाअल्लाह ना कभी उसको कुछ हुआ है और ना कुछ होगा, उसकी हिफाज़त अल्लाह करे,
अच्छा, ये पंडित जी बोल रहे हैं, मतलब मस्जिद अक्सा की हिफाजत अल्लाह करेगा।
उसकी हिफाज़त अल्लाह करेगा। बाकी फ़िलिस्तीनियों और यहाँ के मुसलमानों की तरह वहाँ के मुसलमान टिकटॉक में नाच नहीं रहे हैं, गाना नहीं गा रहे हैं, पठान में पैसे नहीं उड़ा रहे हैं।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
वो सच में अपने ईमान, अपने हक के लिए, अपने अल्लाह और सिर्फ डरते किससे? वो देखते हैं लाशें लेके जाते हैं, अपने बच्चे का नाम नहीं लेते, अपने घर का नाम नहीं लेते, बोलते हैं अल्लाह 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 अल्लाह।
जी। हम्म।
मैं इतना भरोसा आप उनकी, मैं कह रहा हूँ कुछ भी करो, उनके यकीन को देखो।
हम्म। हम्म। तो क्या लग रहा है कि फ़लस्तीन वाकई आज़ादी की लड़ाई लड़ रहा है?
बिल्कुल
आप उस आज़ादी की लड़ाई के साथ हैं?
बिल्कुल। आप क्या बताएं, आप इतना इतना बयान दे चुके।
israel के साथ तो नहीं है? ऐसा तो नहीं कल आपका बयान बदलता नजर आएगा पंडित जी,
israel के साथ ना हम कल थे ना आज हैं।
और ना रहेंगे।
israel ने जासूसी का पैकेज दिया हम लोगों को और महंगे महंगे हथियार दिए हम लोगों को।
हम्म। हम्म।
israel से हमारी कौन सी दोस्ती? israel से क्या इससे पहले दोस्ती नहीं थी क्या?
हम्म।
लेकिन इंदिरा गांधी के टाइम में बहन भाई का नाता था फ़िलिस्तीन और इंडिया का।
जी जी जी।
हम अपने सभी प्रधानमंत्रियों को देखेंगे, हम इनके दो आज ये हैं कल नहीं है।
हम्म। हम्म।
प्रधानमंत्री क्या पाँच साल में चेंज ही होना है, वैसे चौबीस में चेंज हो रहे हैं।
जी। हम्म।
तो हम फ़िलिस्तीन के साथ हमारे पूरे पूरे प्रधानमंत्री थे, हम पूरे प्रधानमंत्री को देखेंगे, हम एक के चक्कर में नहीं जाएंगे।
हम्म। हम्म।
और कहीं ना कहीं जहाँ तक फ़िलिस्तीनियों को, जो लोग israel जा रहे हैं लड़ने के लिए कि मैं israel जाऊंगा लड़ने के लिए उनकी तरफ से, तो मैं फ़िलिस्तीन की तरफ से लड़ने जाऊंगा, फ़िलिस्तीन की तरफ से लड़ने जाऊंगा।
हम्म। अच्छा, आप फ़लस्तीन लड़ने जाएंगे? देखिए दर्शकों से कहना चाहूंगा कि ये भगवा वस्त्र पहनते हैं बाल योगी जी, ये कह रहे हैं कि अगर हमारे देश के कुछ ऐसे लोग जो आतंकवाद के साथ खड़े होंगे, यानी जी।
लेकिन लेकिन उससे पहले उन लोगों को ये बात हमारे जवाब देना पड़ेगा कि वो मण-, उसके बाद वो मणिपुर कब चलेंगे, कब चलेंगे, जो ये इसका हिस्सा है।
हाँ। अच्छा, मणिपुर कब चलेंगे जो देश का हिस्सा है? हाँ।
जो गोदी मीडिया वहाँ कवरेज करने गई है वो मणिपुर कब जाएगी, उसी तरह कवरेज करने जितना शिद्दत से वो वहाँ कर रही है।
हम्म। हम्म।
रूपका इलाका मुसलमान है, शर्म आ रही है उनको,
हम्म।
शर्म आ रही है, पूछ लो। इतने भी टुकड़ों में मत गिर जाओ, कुछ मुसलमान ऐसे होंगे, लेकिन यहीं तक आखिर वो और ऊपर
जी। हम्म। ऊपर क्या होगा?
ऊपर क्या होगा? तो वही चीज़ें हैं। अब इसी के लिए परेशान है ताबूत सकीना के लिए।
हम्म।
अब
तो बाल योगी जो है वो मस्जिद अक्सा और फ़लस्तीन के साथ है।
बिल्कुल।
देखिए, पूरे मुद्दे पर हमने बालयोगी से बात करी। बालयोगी जी का ये कहना है कि मुस्तकिल तौर पर जो है वो फ़लस्तीनियों के साथ है, मस्जिद अक्सा के साथ है, मस्जिद अक्सा के समर्थन में है। जो लोग मस्जिद अक्सा का या फ़लस्तीनों का विरोध कर रहे हैं, हम भी उसका विरोध करते हैं और अगर वो लोग उनके समर्थन में आएंगे, यानी कि israel के समर्थन में आएंगे, तो हम फ़लस्तीन के समर्थन में फ़लस्तीन जाने को तैयार है। ये हमारे साथ प- पंडित बालयोगी जी थे। पूरे मुद्दे पर इन्होंने बातचीत की। तमाम अपडेट के लिए दे, देखते रहिए और बने रहिए पीआरबी के साथ।